हेलो फ्रेंड्स, java प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर की इस सीरीज पर आज हमारा लेक्चर नंबर 58 है और हम यहाँ पर increment और decrement ऑपरेटर को क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। और हमने ये एग्जाम दिया था और बोला था कि क्या ये प्रोग्राम चलेगा या फिर नहीं चलेगा यदि हमने प्लस प्लस साइन को एक साथ यहाँ पर यूज़ कर लिया है। तो यदि आपने चेक कर लिया होगा तो आपको पता चल गया होगा। लेकिन देखो यहाँ पर ये जो आपने बनाया है प्रोग्राम, तो ये बिल्कुल चलने वाला है और कंपाइल और रन होकर आउटपुट डिस्प्ले करवाने वाला है। देखो आपने जो प्लस प्लस साइन यहाँ पर एक साथ लगाया है तो इसको क्या कंसीडर करेगा, पोस्ट increment. क्या मानेगा इसको यहाँ पर, ये पोस्ट increment, और पोस्ट increment मानकर ही इसको क्या कर देगा यहाँ पर, ये सॉल्व कर देगा। मतलब ये हुआ कि y इक्वल टू जो आपने यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर x प्लस प्लस, तो टू का टू ही क्या होगा यहाँ पर असाइन होगा, प्लस पोस्ट increment होने के कारण टू का असाइन होने के बाद कितना हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पर कितना जाएगा थ्री। अब थ्री के बाद x कितना हो जाएगा फोर, तो x की वैल्यू कितनी होने वाली फोर, और दोनों का एडिशन किसके पास जाने वाला है, y के पास जाने वाला है, मतलब y की वैल्यू कितनी आएगी फाइव आकर डिस्प्ले होगी। मतलब ये हुआ कि यदि आपने एक साथ मोर देन वन साइन को क्या करा है, यूज़ करा है increment decrement ऑपरेटर में, तो उसको क्या मानेगा, वो पोस्ट ही मानने वाला है और इसके अलावा कुछ नहीं। तो एक सौ सत्रह, वन वन सेवन नंबर के प्रोग्राम को यदि हमने क्या करा यहाँ पर कंपाइल करा, और कंपाइल करने के साथ साथ हमने क्या करा, इसे यहाँ पर रन करा, तो इस प्रोग्राम का आउटपुट फोर और फाइव आकर डिस्प्ले होना चाहिए था, जो कि यहाँ पर डिस्प्ले हो गया है। हाँ जी, क्लियर है अभी इतना। अब हम क्या करते हैं कि इस प्रोग्राम को सेव करते हैं वन वन एट के नाम से, और जो हमारा वन वन एट नंबर का प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम पर यदि आपने कुछ इस तरीके से लिख दिया तो इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या आकर डिस्प्ले होने वाला है, इस चीज़ को क्या करना है, आपको निकाल कर देखना है और आउटपुट को चेक करना है कि आपका आउटपुट सही आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो इसी एग्जाम्पल के साथ हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, ठीक है। तब तक के लिए ओके, बाय।